इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ छितिज भाग दो के गध खंड के सारे important questions जो आपके board exam के लिए बहुत ज़्यादा important है इस वीडियो में मैं आपको most important 30 questions बताऊंगा इससे पहले मैं वाकरुपांतरन, वाचपरीवरतन, सूचना लेखन, निबंध लेखन, विग्यापन लेखन और रस के प्रशनों पर वीडियो बनाकर पोस्ट कर चुका हूँ इन सारे वीडियो की playlist की link मैंने description में दे दी है, आप उन सारे वीडियो को देखिए और exam में help लीजिए इस वीडियो में आपको most important 30 questions बता रहा हूँ, इन सारे सवालों का आप screenshot कर लें या फिर copy में लिख लें इस वीडियो के बाद मैं करितिका पर भी एक वीडियो बनाऊंगा, आप उसको भी जरूर देखिएगा ये सारे 30 सवाल बहुत important हैं, ये सारे सवाल textbook questions हैं और हर बार इनी सवालों में से सवाल पूछे जाते हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और गद खंड के ये 30 important questions देखते हैं गद खंड का पहला पार्ट है नेता जी का चश्मा, इस पार्ट के लेखक स्वैम परकाश हैं इस पार्ट में देश भक्ती का संदेश दिया गया है, और बताया गया है कि देश के नागरिकों पर किर्ती और जीव जन्तूं से प्रेम करना और उनकी रक्षा करना भी देश भक्ती है इस पार्ट से आपको मैं केवल 4 प्रशन बता रहा हूँ पहला प्रशन सेनानी ना होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे दूसरा प्रशन पान वाले का एक रेखा चितर परस्तुत कीजिए तीसरा प्रशन जब तक हालदार सहाब ने कैप्टन को साक्छा देखा नहीं था तब तक उनके मानस पटल पर उसका कौन सा चितर रहा होगा और चौथा प्रशन वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में पागल है पागल कैप्टन के परती पान वाले की इस टपनी पर अपनी परती किरिया लिखे दूसरा चैप्टर है बाल गोबिन भगत बहुत ही इंपॉडन चैप्टर है गदखन का सबसे इंपॉडन चैप्टर है या एक रेखा चितर है इसके लेखक राम वरिक्ष बेनी पूरी हैं इस पार्ट में एक ऐसे आदमी के बारे में बता गया है जो कबीर के आदर्शों पर चल कर अपना जीवन बिताता है इस चैप्टर से मैं नौ सवाल बता रहा हूँ जो बार बार पुछे जाते हैं पहला सवाल खेती बारी से जुड़े बाल गोबिन भगत अपनी किन चारितरिक विशेशताओं के कारण साधू कहलाते थे दूसरा सवाल भगत की पुतर वधू उन्हें अकेले क्यों नहीं छोड़ना चाती थी तीसरा सवाल भगत ने अपने बेटे की मिर्थिव पर अपनी भावनाएं किस तरह व्यक्त की चौता सवाल भगत के व्यक्तित्व और उनकी वेजबूशा का अपने शब्दों में चितर प्रस्तुत कीजिए पाच्वा सवाल बाल गोबिन भगत की दिन चरिया लोगों के अचरच का कारण क्यों थी छटा सवाल पाट के आदार पर बाल गोबिन भगत के मधूर गायन की विशेशताय लिखे साथवा सवाल लेखक राम विरिक्ष बेनी पूरी के अनुसार बाल गोबिन भगत ने किस परकार परचलित सामाजिक माननेताओं का खंडन किया आठवा सवाल पाट के आधार पर बताएं कि बाल गोबिन भगत की कबीर पर शरद्धा किन किन रूपों में परकट हुई है यश्पाल ने इस लेसन में यश्पाल ने वास्तविक्ता से बेखबर होकर बनावटी जीवन जीने वाले सामंती वर्ग की बनावटी और नकली जीवन शैली पर कटाक्च किया है ये लेसन ज्यादा इंपोर्टन नहीं है इसलिए इस से आपको बस तीन सवाल करने हैं पहला कोश्चन लेखक को नवाब साहब के किन हाओ भावों से महसूस हुआ कि वे उनसे बातचीत करने के लिए तनिग भी उत्सुक नहीं है दूसरा कोश्चन बिना विचार घटना और पात्रों के भी क्या कहाने लिखी जा सकती है यश्पाल के इस विचार से आप कहां तक सहमत है तीसरा कोश्चन खीरे के संबंद में नवाब साहब के वैवार को उनकी सनक कहा जा सकता है आपने नवाबों की और भी सनकों और शौक के बारे में पढ़ा सुना होगा किसी एक के बारे में लिखे फोर्थ चैप्टर है मानविय करुना की दिव चमक इस चैप्टर के लेखक सरवेश्वर दयाल सकसेना है इस चैप्टर में फादर कामिल बुलके के जीवन की उन विशिशताओं और पहलूँ को बताया गया है जिससे पता चलता है कि सन्यासी होते हुए भी वे पारपरिक रूप से सन्यासी नहीं थे वे रिश्टे निबाते थे इस चैप्टर से भी आपको तीन कुश्चन ही करने की सला दूँगा फरस्ट कुश्चन फादर क्यू पस्थिती देवदार की चाया जैसी क्यों लगती थी सेकंड कुश्चन फादर बुलके भारतिय संस्किर्टी के एक अभिन अंग है किस आधार पर ऐसा कहा गया है और थर्ड कुश्चन लेखक न फादर बुलके को मानविय करूना की दिव चमक क्यों कहा है आपको इन सारे सवालों के अलावा हर लेशन की रूप लेखक का परिचाए और लेशन का सार यानि समरी आसान हिंदी में पढ़कर समझना है इस से आपकी तैयारी बहुत अच्छी होगी और सिलेबस पर अच्छी पकड़ भी बनेगी फिफ्ट लेशन है एक कहानी है भी इस लेशन की लेखका मनू भंडारी है इसमें उन्होंने ऐसे लोगों और घटनाओं के बारे में बताया है जिनका संबद उनके लेखके जीवन से रहा है जैसे उनके पिताजी और उनके कॉलेज की प्रिंसिपल शीला अगरवाल साथी उन्होंने सोतंतरता अंदुलन का भी वर्रण किया है इस लेशन से आपको बस तीन सवाल करने है पहला सवाल लेखिका के वैक्तित्व पर किन किन वैक्तियों का किस रूप से परभाव पड़ा दूसरा सवाल वह कौन सी घटना थी जिसके बारे में सुनने पर लेखिका को ना अपनी आखों पर विश्वास हो पाया और ना अपने कानों पर तीसरा सवाल मनुश्च के जीवन में आस परोस का बहुत मात्व होता है परंतु महानगरों में रहने वाले लोग पराया परोस कल्चर से वन्चित रह जाते हैं इस बारे में अपने विचार लिखी चटा पार्ट है इस तरी शिक्षा के विरोधी को तरकों का खंडन इसके लेखा के महावीर परसाद दुवेदी इस पार्ट में बताया गया है कि इस तरिया पुरुशों से किसी भी परकार से कम नहीं है लेकिन इस स्थिती को प्राप्त करने के लिए उन्हें लंबा पड़ा है इस पार्ट से मैं आपको केवल दो परशन बताऊंगा जो परिक्षा के दरिश्टी कों से बहुत महत्पूर्न है पहला परशन कुछ पुरातन पंथी लोग इस तरियों की शिक्षा के विरोधी थे दुवेदी जी ने क्या क्या तरक देकर इस तरी शिक्षा का स लिखा गया वैक्ती चित्र है इस लेसन में लेखकने विश्वे परसिध शेनाई वादक उस्ताद बिसमिल्ला खा की रूचियों उनके मिजाज संगीत साधना और लगन को व्यक्त किया है इस लेसन से आपको बस तीन सवाल करने है पहला सवाल है शेनाई की दुनिया में द शेष्टाओं ने आपको परभावित किया आठवा और लास्ट चैप्टर है संस्किर्टी जिसे लिखा है भदंत आनंद कौसल यायन ने इस चैप्टर में बताया गया है कि सभेता और संस्किर्टी में क्या अंतर है साथ ही संस्किर्टी का बटवारा करने वाले लोगों के बारे में भी बताया गया है इस चैप्टर से आपको तीन कुश्चन्स करने है पहला कुश्चन आग की खोज एक बहुत बड़ी खोज क्यों मानी जाती है इस खोज के पीछे रही प्रेरना के मुक्सरोत क्या रहे होंगे दूसरा कुश्चन वास्तावी कर्थों में संस्कृत वैक्ती किसे कहा जा सकता है और तीसरा कुश्चन किन मात वो पूरना आवज शक्ताओं की पूरती के लिए सुईध हागे का विशकार हुआ होगा तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपॉर्टन्ट तीस कुश्चन्स छितिज के गद सक्षन से आप चाहें तो इसके अलावा भ लगी हो तो जरूर लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बिल को प्रेस कर दीजिए थैंक यू और गुड लग